है कि अठीज ना आज के इस गत्रम में था सब्सक्राइब बनार सिंग देऊ कि अध्बुत लीला हैं सुन रहे हैं आज हम आपको उसी क्रव में कोछ अधे लिला हैं सुनाएं तो एक बार एक मायापुर में एक भक्त एक मात्र जीवां गई और उनका कुछ अपना कस्ट था किसी को बता नहीं था उन्हें भगवान नर्सिंग देव से प्रात्ना किया था तो एक दिन भगवान नर्सिंग देव की पूजा चल रही थी अविशे चल रहा था अचानक उहां पर देखा गया कि भगवान नर्सिंग देव के माला से एक फूल गिर गया तो पुजारी जो थे उन्होंने देखा कि अचानक से फूल टूटके गिर गया तो उन्होंने उस उठाया और जो सब लोग दर्शन कर रहे थे भीड तो उसको उन्होंने पूछा कि किसी को यहां पर किसी ने भगवान नर्सिंध्यों से कोई कोई special अभी अभी कोई प्रात्ना किये क्या तो जितने लोग आगे थे कोई कुछ बोला नहीं तो जैसे ही उन्होंने और पूछा तो पीछे से एक मातजी रोते हुए सामने आई बोली हां मैंने प्रात्ना भगवान नर्सिंध्यों से किया है क्या प्रात्ना किया है मेरे एक बेटी है और लेकिन उसका कोई संतान नहीं है साधी को काफि समय को proven की है के मारे बेटी को की संतान पूछ पूँजारी ने कहा कि आपकी Stunden गई है ऑगवान नर्सिंग देव की जो माला से फूल गिरा है ये कोई आसान बात नहीं है ये परसाद की रूप में आप ले जाए और इस फूल को धुल कर वो पानी आप अपनी बेटी को पिला दीजिए तो ऐसा ही उन्होंने किया एक साल के बाद माता जी फिर से उसी मंदिर में आई मायाप भूल दिया था वो सही मैं भगवान-णर्सिंग देव का प्रसाद था है भगवान-णर्सिंग समय में बहुत बड़ा मंदिर बन रहा था और प्रवपाद जी उसको बना रहे थे तो इस मंदिर के बनने में एक ब्यक्ती बहुत ही ब्यवधान डाल रहा था बहुत तरह की समस्या है कर रहा था बार बार कुछ ना कुछ कर देता था और भक्त लोग परेशान थे मदलब वो इतना बड़े स्टर standards करता था कि legal action भी हो रहा था और भक्तों को परेशान भी कर रहा था जान की विधम दे रहा था कई तरह के उल्टे काम मंदिर में कर देता था कि दो समस्य बढों का नाम बदनाब है इस तरीके से वो कई तरीके से जो है भक्तों को परिशान कर रहा था और मंदिर में बेवधान डाल दा था कि ये मंदिर ना बन पाए तो फिर भक्तों ने जाकर शुल्प बवाद से प्रात्ना किया कि इस तरीके से वेक्ती हमारे मंदिर के बनने में ब्यवधान ला रहा है तो शुल्प बवबाद जी को तो उन्होंने कहा ठीक है ऐसा उन्होंने पहले उसको समझाने की कोसिस किया वो नहीं माना तो फिर उनों ने जो है पहुबाजी ने भगवान नर्सिंग देव से प्रात्ना किया भगवान नर्सिंग देव जो है भक्ती में आई वे बिगनों को तुरंत जो है खतम कर देते हैं विगन को भी खतम कर देते हैं कभी-कभी बिगन करने वाले को भी खतम कर लेते हैं रहे कि नहीं तो भगवान नर्सिंग देव इस तरीके से शिल पव्पाज जी ने भगवान नर्सिंग देव से प्रातना won हमारी प्रातना हम यह मंदिर आपकी सेवा करें यहां पर बहुत सारे आएंगे आप को नाम कीतन करेंगे संकीतन होगा परसाथ बित्रन आज देखिए हमारे इस कौन के मंदर कितने हर जगए इसी बिसम परिस्तिती हो रखी है और उसमें इस कौन के मंदर सब को फिरी में परशाद भर पेट पर साथ खिला रहे हैं उनको दे दे के जा रहे हैं उनकी जगए पर दे रहे हैं इस लॉकडाउन की परिस्तिती में तो सारे चीनों का उद्धार हो जाएगा तो हे नर्सिंग भगवान अगर आप इसमें परसंद हो तो आप इस समस्या का समाधान अपने हसाब से करें और ये मंदिर को बनने में आप हमारी मदद करें तो इस तरीके से भगवान नर्सिंग देव से शिल प्रहुपाद जी ने प्रातनक कर दी और उसके बाद कुछ दिनों में देखा कि अचानक बहुती आश्यर जनक तरीके से वविक्ति अचानक से उसका हाट अटेक हो गया और वविक्ति मर गया तो इस तरीके से वविक्ति मर गया तो सब लोगों ने आके प्रभुपाजी को बताया कि अचानले पुस्विक्ति का हाट एटेक हो गया तो प्रभुपाजी ने कहा कि हो सकता है बभवाल नर्सिंग देव ने इस तरह का दिवस्था किया बाद में वो विक्ती का हार्ट अटेक अचानक इससे हूगивать तो उसका पिर केश भी हुआ और उसका जो प्रिक्षन सब होता है हो सब हुआ तो उसकी रिपोर्ट में आया कि जो है उसको हार्ट अटेक ही हुआ था अर उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन व हो डाक्टर इस नहीं चेकिंग किया था हो मंदिर में और उसने भवार्वान नर्सिंग को बढ़ गया क्यों विद्वित्ती का मैंने परिक्षन किया हे डेड बॉड़ी का ये डेड़ बॉड़ी तो एक्शली में इसका हाट तो फेल हुआ है ये वाद जानवर जैसे सेर होता है चीता होता है उसके पंजे के निसान है उसका हिर्दय ऐसे लग रहा है जैसे किसी सेर ने उस हिर्दय के अंदर नाखुन गुशा के उसको दपा दिया हो उसको पाउडर बनाने की कोसिस की गई हो तो उसके हिर्दय के अंदर नाखुनों के निसान है सेर की नापू कि निशान हैं तो अगर सेर के नापून की निशान है तो सीने पर नहीं है अब हार से देखेंगे तो कोई निशान नहीं है लेकिन अंदर उस डाक्टर ने जिस तो डर क्या और उसने सोचा है तो भगवान नर्सिंग देव की किरपा हो सकती है तो हो सकता है कि भगवान नर्सिंग देव भगवान तो सभी के हिर्दे में परमात्मा के रूप में रहते हैं और भगवान नर्सिंग देव वहीं से नर्सिंग रूप बना के परमात्मा नर्सिंग रूप बना के उसको मार दिये क्यों क्योंकि वो भक्तों को परिशान कर रहा था मंदिर बनने व्योठान ला रहा था बहुतों कि यृतन में نام संकीतन नाम नाम के पर चार में ब्योठान ला रहा था और सुद्ध बहुत की प्रात्थना थी सुद्ध बहुत को परिशाच कर रहा था इस तरीकी से ओ जो बहुती था बगवान नर्सिंग देव उस पर इस तरह से किरपा किया इस तरी है हम नर्सिंग एकुर कोई कूदने जैसे किसी को कुछ बताओ एक दम से उठता है ना चलो मैं देखता हूं कौन तुम्हें परिशान कर रहा है इस तरीके से भगवान नर्सिंग देव वहां पर उचलने ही वाले हैं इस मुद्रा में वहां पर विलाजवान है कि कोई भक्त जैसे कुछ हमसे प्रात्ना करेगा औ एक दम से नर्सिंग भगवान बोल रहे हैं मैं आ जाओंगा उसकी मदद करने के तो इस तरीके से जो है भगवान नर्सिंग देव की कथा है और यह कुछ सची घटना है तो आज के लिए इतना ही कल हम फिर से एक नई कथा के साथ आपको बताएंगे हरे कृष्णा थेंक य गद्दो की जाएं भगवान नर्सिंग देव की जाएं भक्त श्रोमनी प्रहदाद महराज की जाएं अधरे कृष्णा थें झाल